हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज Divya's Kitchen में। बाकी जगह पे तो बहुत ठंडी पड़ रही होगी अभी, लेकिन गोवा में ना बहुत गर्मी है, अभी थर्टी टू डिग्री चल रहा है। इसीलिए आज मैं लेकर आई हूँ नींबू पानी की रेसिपी। ये आसाम वाली नींबू है, आप कोई भी नींबू से बना सकते हैं इसे। और ये रहा सारी इंग्रेडिएंट, देख लीजिएगा। एक मिक्सर जार ले लिया है मैंने। अब इसमें मैं डाल रही हूँ चार बड़े चम्मच चीनी। फिर इसमें डाल रही हूँ मैं एक मुट्ठी भर Pudina के पत्ते, छः से सात पत्ते मानीमुनी के। पता नहीं इससे क्या बोलते हैं आप लोग, हम लोग आसाम में इसे मानीमुनी बोलते हैं। बारह से पंद्रह दाने काली मिर्च के। नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार। फिर इसको हम इसका पेस्ट बना लेते हैं। अब इस पेस्ट को हम एक कटोरी में छान लेंगे। एक जार में मैंने ठंडे पानी भर लिया है। अब इस पेस्ट को हम पानी में मिला देंगे और चम्मच से चला लेंगे अच्छे से। अब ये है मेन इंग्रेडिएंट आसाम वाली नींबू। इसको हम काट कर इस तरह से चम्मच की मदद से निचोड़ लेंगे। चम्मच से इसे अच्छे से खुरेद खुरेद के इसका रस निकालना है। फिर इसे एक छन्नी के ऊपर रखकर निचोड़ लेंगे हम। नींबू निचोड़ने के बाद जो भी छन्नी में बचा हुआ था उसको भी हम अच्छे से दबा दबा के निकाल लेंगे। फिर इसको हम अच्छे से चम्मच से घोल लेंगे। तैयार हो गया है हमारी स्पाइसी, टेंगी और मीठी नींबू पानी। दोस्तों, आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय गोवा, जय आई असम।